आज हम आपके लिए एक मिनी केक की रेसिपी लेके आए हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, जो सिर्फ मात्र पंद्रह मिनट में तैयार होने वाली है। सिर्फ पंद्रह मिनट में आपका केक तैयार हो जाएगा। घर में गेस्ट आए या कुछ भी पार्टी देनी हो बच्चों के लिए तो झटपट से तैयार होने वाली रेसिपी है। मात्र पंद्रह मिनट में आपका केक तैयार हो जाएगा। और फ्रेंड्स, इसे पता है हमने किस में बनाया है? इडली स्टैंड में। जिस टाइप अपने लिए इडली बनाते हैं ना, उसी में आज हम केक बनाएंगे। बिल्कुल सिंपल तरीके से है, बिल्कुल इसी तरीके से बनकर तैयार हो जाएगा। वो भी इतने खास इंग्रेडिएंट्स है जो आपके घर में अवेलेबल होंगे, कोई दिक्कत नहीं बाहर से लाने की। बस सूजी से ही बनाया है, खाने में भी पौष्टिक है, कोई दिक्कत नहीं, बच्चों के लिए कोई भी इसमें नुकसान नहीं होगा खाने में, काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद है। इसे हम चलिए शुरू करते हैं। जिसके लिए हमने क्या करा है फ्रेंड्स, सूजी ली है। एक कप सूजी लेंगे आप, कोई सी भी सूजी पड़ी होगी आपके पास, बारीक मोटी कोई सी भी आप ले सकते हैं। अगर बारीक होगी तो वैसे बेस्ट है, पर कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब हमने क्या किया है, ऑयल लिया है, वन थर्ड कप हमने ऑयल लिया है इसके लिए, जिससे बिल्कुल स्मूथ एक शाइनिंग वाला आपका केक बनकर तैयार होगा। एक कप हमने ऑयल लिया है, हमने लिया है रिफाइंड ऑयल। अब हम क्या लेंगे इसमें, हम लेंगे फ्रेश कर्ड यानी कि दही। हमने हाफ कप दही ली है, ये खट्टी दही नहीं है, नॉर्मल दही है, खट्टी हम बिल्कुल भी नहीं लेंगे। अब हमने चीनी ली है जिसे हमने पीस के रख लिया है, हाफ कप हमने चीनी ली है। और अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप इसे चीनी को ले सकते हैं, अगर आपको मीठा ज़्यादा पसंद है तो ज़्यादा आप ले सकते हैं इसके लिए। इसके साथ ही हमने क्या लिया है, मिल्क। मिल्क हमने पहले एक कप लिया है, मगर इसमें लगभग हाफ कप ही यूज़ होगा, इसलिए हमने एक कप ही दूध लिया है पहले। और सॉल्ट हमने वन पिंच लिया है, इसे इसमें डाल देंगे, जिससे क्या होगा, हमारे मुंह में मीठा मीठा टेस्ट ज़्यादा नहीं आएगा, नॉर्मल फ्लेवर में आएगा। अब हमने क्या किया है, मैदा लिया है, वन फोर्थ कप हमने मैदा लिया है, जिससे क्या होगा, एक स्मूथ बनेगा, एक बाइंडिंग से आ जाएगी। आपको पता है फ्रेंड, सूजी इधर उधर बिखरने लग जाती है, तो बिखरे ना, इसलिए हमने एक बाइंडिंग के लिए थोड़ा सा लिया है मैदा, ज़्यादा नहीं, हल्का इससे मैदा ही लेंगे हम। आप चाहे तो इसकी जगह आटा भी ले सकते हैं। अब हम क्या ट्विस्ट डालेंगे इसमें फ्रेंड, हमने क्या करना है, इसे ग्राइंडिंग जार में डाल देंगे एक स्मूथ बैटर बनाने के लिए, जिससे हमारी सूजी है बिल्कुल बारीक हो जाए और एक स्मूथ सा बैटर बनकर तैयार हो जाए। हमने इसे ग्राइंड कर देना है अच्छे से और इसे हम निकाल देंगे। देख लीजिए कितना स्मूथ सा बैटर हो गया है तैयार, आप देख सकते हैं काफ़ी स्मूथ हो गया है। अब हमने क्या करना है इसे फ्रेंड्स, एक बड़े बाउल में जिसमें हमने बनाया था ना इसे, उसी में हमने इसे पलटा देना है। अब हमने क्या करना है फ्रेंड्स, इसमें हम डालेंगे बेकिंग पाउडर, वन टीस्पून हमने इसमें बेकिंग पाउडर डालना है। और इसमें हम डालेंगे baking soda, one four teaspoon हमने इसमें बेकिंग सोडा डालना है। और येलो फूड कलर तीन चार ड्रॉप्स हम डाल देंगे कलर देने के लिए। और थोड़ा सा हमने इसमें वनीला एसेंस डाला है, हाफ टी स्पून। अगर आप कलर नहीं देना चाहते तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। हल्का वाइट वाइट सा दिखता है जब आपका केक तैयार होता है, तो हल्का येलोनेस आने के लिए हमने इसमें येलो फूड कलर डाला है। इसे अच्छी तरह से हम फेंट देंगे, अच्छी तरह से घुमा देना है इसे हमें, एक फ्लफीनेस आ जाए इसमें।
ध्यान रखना फ्रेंड, ज़्यादा ही स्पीड से हम नहीं घुमाएंगे, ज़्यादा देर तक नहीं चलाएंगे, बस थोड़ा ही देर तक चलाएंगे। अब हमने क्या करा है, आप देख सकते हैं दूध हमारा इतना लगा है। अब हमने इडली स्टैंड ले लिया है। आप देख सकते हैं हमारे पास छोटा वाला इडली स्टैंड है, अगर आपके पास बड़ा है तो बड़े में काफ़ी अच्छा फ्लफ़ी सा बनता है, काफ़ी ज़्यादा अच्छा बनता है बड़े में। हमारे पास छोटा ही अवेलेबल था इसलिए हम छोटे में बना रहे हैं। इसमें साइज़ में काफ़ी बड़ा नहीं बनता, छोटा ही बनता है। आप देख सकते हैं हमने क्या करा है, इसे ऑयल से ग्रीस कर दिया है। अब हम क्या करेंगे, इसमें बैटर डाल देंगे। हमने एक एक चम्मच ही डालना है। अगर हम दो दो चम्मच डालेंगे ना फ्रेंड्स, ये बाहर आने लग जाएगा, फूलने के बाद बाहर बिखरने लग जाएगा, इसलिए हम एक एक चम्मच डालेंगे क्योंकि फूलने के बाद काफ़ी ज़्यादा फ्लफ़ी सा हो जाता है, इसलिए हम इसमें एक एक चम्मच ही डालेंगे सभी में। इस तरह से हमने सभी में डाल दिया है। काफ़ी ज़्यादा टेस्टी बनता है और झटपट से भी तैयार हो जाता है। और थोड़ा सा इसमें हम टूटी फूटी लगा देंगे, जैसा आपको पसंद हो। अगर टूटी फूटी नहीं पसंद तो आप इसमें ड्राई फ्रूट्स भी डाल सकते हैं, नट्स भी डाल सकते हैं, कुछ भी डाल सकते हैं, जैसा आपको पसंद हो। अच्छी तरह से हम लगा देंगे, देख लेंगे एक के ऊपर एक नहीं लगाना, थोड़ा सा इधर उधर पलटा के लगाना है हमें, अच्छे से इसके अंदर स्टीम बन जाए, इसलिए हमें एक एक तरफ करके लगा देना है। इसे हम रख देंगे प्रेशर कुकर में। हमने प्रेशर कुकर में रखा है, हमारा प्रेशर कुकर थोड़ा बड़ा था इसलिए आसानी से उसमें आ जाएगा। और इसके नीचे हमने नमक रखा है हीट देने के लिए। नमक लेंगे इसे हीट देने के लिए, इससे अच्छी हीट आती है। चारों तरफ फैला के हम गर्म कर देंगे अच्छे से हीट देने के लिए नमक। इसमें हम लगा देंगे ढक्कन और दस से पंद्रह मिनट बाद इसे चेक करेंगे। अब हमने यहाँ पे ले लिया फ्राई पैन, इसे भी अच्छे से हम ऑयल से ग्रीस कर देंगे और इसमें हम छिड़क देंगे मैदा, जिससे बिल्कुल भी केक नीचे नहीं चिपकेगा। एक अच्छी सी कोटिंग कर देंगे मैदे से। जो हमारे पास बैटर बचा है क्यों वेस्ट करना उसे, आप चाहे तो इसे दोबारा यूज़ कर सकते हैं। हमने क्या करा है, तुरंत इसे हम फ्राई पैन में डाल के यूज़ कर देंगे केक बनाने के लिए और सभी बैटर को इसमें डाल देंगे हम। एक शानदार केक बनकर तैयार हो जाएगा हमारा। बस इसे अच्छे से टैप कर देंगे और इसे हम गरम गरम तवे के ऊपर रख देंगे। हमने तवा हीट करने के लिए रखा है पहले से ही। कोई सा भी पुराना तवा हो, कोई सा भी रोटी बनाने का तवा हो, उसमें रख देंगे और इसे ढक्कन लगा के इसमें रख देंगे। इसमें भी जल्दी केक तैयार हो जाएगा बनकर, मगर इसमें पहले से थोड़ा सा ज़्यादा समय लगेगा। जो इडली बेकर में हमने रखा है केक तैयार करने के लिए, उससे थोड़ा ज़्यादा टाइम लगेगा इसे में। इसमें बीस से पच्चीस मिनट लग जाएगा। अच्छे से हम कोई बड़ा बर्तन इसमें रख देंगे हीट देने के लिए। यहाँ पे हम चेक कर लेते हैं, यहाँ पर हमारा केक तैयार हुआ है नहीं। वाओ, देख सकते हैं आप हमारा केक कितना शानदार सा लग रहा है, तैयार हुआ है। हम इसमें टूथपिक डाल के देख लेते हैं, इसमें लग रहा है या नहीं। बिल्कुल क्लीन आ गई है हमारी टूथपिक। हमारा केक देख लीजिए बनकर तैयार हो गया है। और यहाँ पे भी हम देख लेते हैं इसे, बीस पच्चीस मिनट हो गया है। हम यहाँ पे भी देख लेते हैं टूथपिक डाल के हमारा केक तैयार हुआ है नहीं।
ये देख लीजिए बिल्कुल क्लीन आया है। ये हमारा केक तैयार हो गया है। इसे हम ठंडा करने के बाद डीमोल्ड कर देंगे। हम वहाँ पे अपना केक देख लेते हैं। ठंडा करेंगे फ्रेंड इसे। यहाँ पे देख लेंगे, हमने अपना ये भी निकाल दिया है। इसे इसे हम ठंडा करने के लिए रखेंगे। गरम गरम में बिल्कुल भी नहीं निकालेंगे, थोड़ा देर हम ठंडा करेंगे इसे। पाँच मिनट में ठंडा हो जाता है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता। ठंडा करने के बाद इसे हम निकालेंगे। ये ठंडा हो गया है। ठंडा करने के बाद हम चाकू की नोक से इसे किनारे से ऐसे करके निकाल देंगे खुरुच के। बिल्कुल ईजिली निकल जाता है, कोई दिक्कत नहीं होगी निकालने में। देख लीजिए फ्रेंड्स कितना स्पॉन्जी बना है, काफ़ी ज़्यादा देखने में स्पॉन्जी लग रहा है। इसी तरह से हमने बाकी सारे निकाल देने हैं। कितना जालीदार बना है फ्रेंड्स, देख सकते हैं आप, कितना स्मूथ है। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स सभी को हमने निकाल दिया है। देखने में कितना सॉफ्ट लग रहा है फ्रेंड्स। बिना अंडे के हमने बनाया, बिना ओवन के हमने बनाया। कोई कह सकता है हमने ऐसे ही इसे प्रेशर कुकर में बनाया है। देख सकते हैं फ्रेंड्स काटने के बाद कितना जालीदार बना है, कितना फ्लफ़ी सा बना है। देख सकते हैं फ्रेंड्स। कैसी लगी फ्रेंड्स आपको हमारी रेसिपी? अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आए तो प्यारा सा एक कमेंट ज़रूर करें ताकि हम आपके लिए ऐसी वीडियोस लाते रहें। और हाँ फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ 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 हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ में घंटी का बटन ज़रूर दबाएं, जिससे क्या होगा हमारी वीडियो का सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाएगा। फिर मिलेंगे फ्रेंड्स आपको हम एक ऐसी ही नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए thanks for watching, bye bye.